हम गोरी नंदन श्री गणे सिकी कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं क्यूं सब देवों में सबसे पहले पूझे जाते हैं, हम कथा सुनाते हैं हे गड़ पत जी महराज, मेरे मना दो बिगडे काश कैसे जन्म हुआ गड़ पति का पहले तुमें बताएं, गवरा कच्छ में सिउगण तो जब तब आही जाएं एक दिन गवरा माता गई थी करने को अश्ना, बोली नंदी को रखना तुम गार पे अपना ध्यां महलों के भीतर कोई भी आने ना पाएं, असनान ध्यान मेरा जब तक पूरा ना हो जाएं हात जोड कर नंदी ने कहां जैसा मा आदेश, लेकिन भोले नात आ गए करने को परवेश भोले नात को नंदी लेकिन रोक न पाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं क्यूं सब दियों में सबसे पहले पूजे जाते हैं, हम कथा सुनाते हैं हे गड़ पत्य जी महाराज, मेरे बना दो बिगड़े काश हे गड़ पत्य जी महाराज, मेरे बना दो बिगड़े काश गौरा ने कह नंदी से क्यूं ना मानी मेरी बाल बोले नंदी रोकूं कैसे खुद है बोले ना मन में गौरा मा के तो है एक विचारा आया अपने उबटन से माने है पुतला एक बनाया मंत्र सक्ती से पुतले में फूक दिये है प्रान सुब मुहूरत में मा गौरा ने रखा गड़े सहना बोली मा के अज्याकारी बन कर तुम रहेना है मेरा विश्वास मेरा तुम मानों के कहना हात जोड़ वो मा गौरा खोसी सिनवाते हैं पावन कथा सुनाते हैं क्यूं सब दियों में सब से पहले पूजे जाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे गड़ पत जी महराज मेरे बना दो बिगड़े खाज हे गड़ पत जी महराज मेरे बना दो बिगड़े खाज फिर एक दिन गौरा मात आ गई करने को असना बिठा दिया गड़ पती बना कर पहरे पर दर्वान भोले नात फिर महलों में जाने को आते हैं बैटा कौन है वालक द्वार पे समझ न पाते हैं पूचा भोले नात ने कौन हो और कहां से आए अपना फरिचे गणपत ने भोले को दिया बताए करने लगे प्रवेस वो भी तर गणपत ने है रोका कहने लगे भोले क्यूं हमको तुमने है तोका हम खुद स्वामी गवरा के जब मरजी आते हैं पावन कथा सुनाते हैं क्यों सब देयों में सबसे पहले पूजे जाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे गड़ पत्यजी महराज मेरे बना दो बिगड़े कार मेरे बना दो बिगड़े कार बोले गड़ पत्य भोले को ये माता है आदे जब तक नहीं कहे माता ना आप करें प्रवेश है विंती मेरी की वापिस आप लोट जाओ नंदी से कहने लग भोले इसको जरा अटाओ नंदी ने भी गड़ पति को है बार बार समझाया माने नहीं वो फिर नंदी ने बल पर योग दिखाया बड़े ही बलसाली है गड़ पति नंदी हारे हैं फिर तो स्यूगण उन्हें हटाने आगे सारे हैं सब मिल करके भी गड़ पति को हटा न पाते हैं पावन कथा सुनाते हैं क्यूं सब दियों में सब से पहले पूझे जाते हैं अल कथा सुनाते हैं ही गड़ पति जी महराज मेरे बना दो बिगड़े कार फिर तो बोले नात ने सब देवों को बुलाया था सारे ही देवों ने गड़ पति को समझाया था हटे नहीं जब द्वार से वो तो किया है बल पर योग पाँच सक्तियां इंद्र देव ने दी गड़ पति पे जोड़ लेकिन पाँच सक्तियां भी कुछ काम नाई थी लोट गई वो जब गड़ पति ने गता चलाई थी फिर तो बोले नात कोन पे क्रोध हुआ भारी लेकर के तिरसूल आ गए स्वैम जटा धारी क्रोध में भर भोले अपना तिरसूल चलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सब दियू में सबसे पहले पूजे जाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये गड़ पति जी महराज मेरे बना दो बिगड़े कार ये गड़ पति जी महराज मेरे बना दो बिगड़े कार वारिस फिर तिरसूल गरतन हो गई थी न्यारी गवरा माने जब देखा तो रुदन किया भारी बोली की क्या किया आपने ये हे भोले ना द्वार पाल ये बन के खड़ा था मान के मेरी बात लाल मेरे के दाल तुम्हे वापिस होंगे लोटाने रो रो करे बिला पुम गवरा बात नहीं वो माने कहने लग भोले गनेश का खंडित सीस हुआ पीट घुमा कर सोई हो जो बच्चे से हो उस बच्चे का सीस तो हम गड़पति को लगाते हैं पावन कथा सुनाते हैं क्यूं सब दियों में सबसे पहले बोजे जाते हैं हम कथा सुनाते नहीं इगडपति जी महराज मेरे बना दो बिगड़े काज ये गड़ पतिजी महराज तिरे बना दो बिगड़े काज स्यूगण तो फिर गवरा माने लेने सीस पठाए पीट गुमा सोई मा जिससे वो बालक न पाए खोज खोज वो हार गए छानी दिसा सभी एक हतनी आई नजर थी उन सब को तो तभी हतनी के बच्चे की गर्दन वो तो ले आए भोले नाथ ने वो गर्दन गर्दपति को है लगाए लगी जुगज की गर्दन वो जिन्दा हो जाते है सबसे पहले मत पिता को सीस जुकाते है इसलिए थो गजानन भी ये कहलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं क्यों सब दियों में सबसे पहले पूजे जाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे गडपति जी महराज मेरे बना दो बिगड़े काज हे गडपति जी महराज मेरे बना दो बिगड़े काज एक दिन कारतिक और गणेस में यूही चल गई बात हम दोनों के मात पिता गवरा और भोले नात करतिक बोले मैं हूँ बड़ा और तुम छोटे हमसे फिर भी माने क्यों जाते हो उत्तम तुम सबसे पूछने इसी बात को वो ब्रह्मा के पास आए किन्तू उत्तर ब्रह्मा जी उन्हें ये ना दे पाए विश्नो जी सायद कर सकते इसका तो समधा बोले ब्रह्मा विश्नो जी को मुझसे ज्यादा क्या विश्नो जी की शरन में फिर तो दोनों आते हैं पावन कथा सुनाते हैं यूँ सब दियों में सबसे पहले भूजे जाते हैं अलु कथा सुनाते हैं हे गड़ पत जी महलाच मेरे बना दो बिगड़े काच मेरे बना दो बिगड़े काच विश्नो जी तो दोनों को ही उत्तम बत लाएं लेकिन उनके उत्तर ये सहमत ना हो पाएं बोले विश्नो भोले देंगे इसका सही उत्तर पूछो ये प्रस्न तुम तो उनसे ही जाकर दोनों लेकर प्रस्न यही बोले के पास आएं सुनकर प्रस्न ये बोले जी भी है मुस्काएं बोले इस ब्रह्मान का चक्कर उसे लगाना होगा उत्तम साबित करना है उसे पहले आना होगा अपने मयूर से ये सुनकर कार्ति कूड जाते हैं वावन कथा सुनाते हैं सब दियों में सबसे पहले पूजे जाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे गडपत जी महराज मेरे बना दो भिगडेकाज हे गडपत जी महराज मेरे बना दो भिगडेकाज उड़े जो कार्तिक तो गड़ेस विवन में मुसकाए मुसक से तो पीछा मोर का किया नहीं जाए अपने बुद्धी बल का फिर तो है परियोग किया मात पिता का ही चक्कर गडपत ने लगा दिया आपके ही जर्नों में मेरी सारी स्रिष्टी है कहने लगे भोले कि तुम्हारी दूर द्रिष्टी है लोट के जब कार्तिक आए तो देख के चकर आए कैसे मुझसे पहले ये प्रम्हांट घुमाए बोले जी फिर उनको किस्सा सभी बताते हैं पावन कथा सुनाते हैं क्यूं सब दियों में सबसे पहले पूझे जाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे गड़ पत्यजी महराज मेरे बना दो बिगडे काश हे गड़ पत्यजी महराज मेरे बना दो बिगडे काश मात पिता के चर्मों में ही होता है संसान कार्तिक ने भी मान लिया है गणपती जी से हाँ भोले ने वरदान दिया उत्तम कहलाओगे सब देवों से पहले गड़े सिजी पूझे जाओगे सब देवों ने गणपती की बोली है जै जैकार इसलिए इनकी पहले पूझा करता संसान सद बुध्धी के मालक है गौरी नंदन ये गरेश सद सद बार नमन करता है तुमको फोजी सुरेश डियस पालिस कितने सेवक महिमा गाते हैं पामन कथा सुनाते हैं क्यों सब देवों में सब से पहले पूझे जाते हैं अल कथा सुनाते हैं हे गड़पत जी महराज मेरे बना दो बिगले खात हे गड़पत जी महराज मेरे बनादो बिगलेकात